राधे राधे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम शिवरात्रि की सरल पूजा विधि देखेंगे। तो आपको जहाँ भी पूजा करना है उस जगह को अच्छे से साफ करके रंगोली या स्वस्तिक बना के चौकी लगा लेंगे। चौकी पर सफ़ेद रंग का कपड़ा बिछा लें। अगर सफ़ेद कपड़ा आपके पास नहीं है तो आप दूसरा भी ले सकते हैं। इसके बाद हम थोड़े से अक्षत रखकर शिव परिवार की फोटो को विराजमान करेंगे। इसके बाद ये देखिए, एक प्लेट में स्वस्तिक बना के बेलपत्र रखकर हम भोले बाबा को विराजमान करेंगे। अक्षत रखकर दीप जला लेंगे, धूप जला लेंगे। इसके बाद हम शुद्धिकरण करेंगे। सर्वप्रथम हम गणेश जी की पूजा करेंगे। चंदन से, रोली से तिलक करेंगे, फूल अर्पित करेंगे, दुर्वा अर्पित करेंगे। अब हम भोले बाबा का अभिषेक करेंगे। तो सबसे पहले हम शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। आप जल में थोड़ा सा गंगा जल जरूर से मिला लें। इसके बाद हम पंचामृत से बाबा का अभिषेक करेंगे। पंचामृत से अभिषेक के बाद हम फिर से शुद्ध जल से अभिषेक करेंगे। इसके बाद हम गंधोदक स्नान करेंगे चंदन पाउडर से। इसके बाद हम शुद्ध जल से फिर से स्नान कराएंगे बाबा का। स्नान के बाद हम बाबा का अंग पोषण करके बेलपत्र रखकर बाबा को विराजमान करेंगे। इसके बाद हम सफ़ेद चंदन से बाबा को त्रिकोण लगाएंगे। शिव जी को, कार्तिकेय जी को चंदन का तिलक करेंगे। माता को हम कुमकुम का तिलक करेंगे। ये देखिए, अब हम बाबा को भस्म अर्पित करेंगे। वस्त्र स्वरूप कलावा अर्पित करेंगे, जनेऊ अर्पित करेंगे। शिव परिवार को भी वस्त्र स्वरूप मौली अर्पित करेंगे, जनेऊ अर्पित करेंगे। इसके बाद हम अक्षत अर्पित करेंगे, हरी मूंग अर्पित करेंगे, जौ अर्पित करेंगे, काले तिल अर्पित करेंगे। आपको जो भी मिल जाए आप वो सब बाबा को जरूर से अर्पित करें। इसके बाद हम पुष्प अर्पित करेंगे। जो भी पुष्प आपको मिल जाए आप वो भोले बाबा को जरूर से अर्पित करें। माता को हम गुलाब का पुष्प अर्पित करेंगे। इसके बाद हम बेलपत्र पर चंदन लगाकर भोले बाबा को अर्पित करेंगे। समी पत्र अर्पित करेंगे, आंकड़े के पत्ते अर्पित करेंगे, धतूरा अर्पित करेंगे। जो भी सामान है हम वो भोले बाबा को और शिव परिवार को दोनों जगह अर्पित करेंगे। इसके बाद हम इत्र लगाएंगे। कॉटन की मदद से हम इत्र लगा देंगे। इसके बाद ये देखिए, हम माता पार्वती को सिंदूर अर्पित करेंगे और उनसे सुहाग लेंगे। बाबा को हम भांग अर्पित कर देंगे।
और माता को हम सुहाग का सामान अर्पित करेंगे। आप पाँच, सात या सोलह सिंगार जो भी हो आप वो अर्पित कर सकते हैं माता को। अब हम भोग लगा देंगे, फल का, बतासे का या मिश्री का, आप उनका भोग लगा दें। अब हम दक्षिणा चढ़ा देंगे। इसके बाद हम आरती करेंगे। गणेश जी की, भोले बाबा की, शिव परिवार की, सभी की हम आरती करेंगे। आरती के बाद हाथ जोड़कर भोले बाबा से पूजा में हुई कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।